तो आज हम बनाएंगे न ठाकुर जी के लिए बड़ी असब रशाद जो की है कोकोनेट और ड्राइफ रूट की बर्फी तो इसके लिए सबसे पहले हमें पैन में एक कड़्छी घी ले लेंगे और उसके बाद यहां पे अपने ड्राइफ रूट को इसमें रोस्ट करेंगे क एक दब मीडियम गैस पे एक से दो मिनट के लिए इसको भी रोस्ट करेंगे और जैसे यह हलके से ब्राउन हो जाए है अब इनको भी हम निकाल लेंगे फिसके बाद हम यहां थोड़े से मखाने लेंगे और उनको भी अच्छे से एक बार रोस्ट कर लेंगे इनको भी एक से दो मिनिट तक रोस्ट करके हलका सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और फिर इसको भी हम निकाल लेंगे क्लेट में अब लास्ट में हमें यहां पे अपनी किश्मिश को रोस्ट करना है इसको हम मुश्किल से 30 सेगंड दक के लिए रोस्ट करेंगे क्योंकि यह बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है और इसका मॉइस्चर भी जल्दी खतम हो जाता है अब उसी सेम पैन में से हम घी को निकाल लेंगे और यहां पे हम ग्रेट करा हुआ नारियल जो है उसको अच्छे से रोस्ट करेंगे एक बारी ताकि इसमें से जितना भी मॉइस्चर है वो सारा खतम हो जा और एकदम ड्राइ हो जाए तो इसको भी हम 2-3 मिनिट या 3-4 मिन इसके बाद यहां पे हम एक तार की जो है चाशनी बनाएंगे तो उसके लिए सबसे पहले एक या 1.5 कटोरी हमें पे चीनी लेनी है और उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी थोड़ा सा पानी डालने के बाद अब हम इसको चला लेंगे जैसे हमारी यहां चीनी घुल जाए एक साथ मिलाकर इसमें डाल देंगे और अब हमें इसको एक बार अच्छे से चला लेना है साथ में अभी जितना भी मिक्सचर है हमें इन सब को एक साथ मिक्स कर लेना है यहां पर हम क्या करेंगे एक किसी भी परात में या इस तरह की प्लेट में हम पहले अच्छे से घी को को ग्रीस कर लेंगे थोड़ा और उसके बाद जो हमने mixture अपना बनाया था ना इसको अच्छे से इसके उपपर डाल के चार हो तरफ से फैलालेंगे अच्छे से कोने-कोने तक हम एक spot multiply के help उसको फैलाएंगे और उसके बाद हम इसे एक से दो घंटा जो है रूम टेंपरेचर पर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे अब एक से दो घंटे बाद आप यहां देखो कि हमारा जो मिक्स्चर एक दम बड़ी आदरीके से ड्राइ हो गया है और जरा भी मॉइस्चर इसमें नहीं रहा है तो बड़ीया से हमारी जो कोगोनت ड्राइफ रून वाली बरफी है वह एकदम रडी है आप देखो कितनी बड़ीया बनी है यह वहत्ता हुआ और इसको तोड़के भी आपको दिखा देता हूं की अंदर से कितनी बड़ीया बनी है तो अब अगर आपको वीडियो अच्छी ल